जहरीली होने लगी है दिल्ली की हवा। आज से लगाई गई हैं ये सख्त पाबंदियां, जानिए क्या। दिल्ली में हवा जहरीली होने लगी है। वायु प्रदूषण पिछले चार दिनों से बेहद खराब स्तर पर बना हुआ है। गुरुवार की सुबह सुबह दिल्ली एनसीआर के कई जगह जहरीले स्मॉग की चादर में लिपटे दिखे। कहा जा रहा है कि शनिवार तक प्रदूषण में और इजाफा हो सकता है। 22 अक्टूबर को हवा बेहद खराब स्तर तक पहुंच सकती है और लोगों को सांस लेने में दिक्कतें आ सकती हैं। बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए दिल्ली एनसीआर में ग्रैप यानी ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान टू को लागू कर दिया गया है। शनिवार तक बेहद खराब हो जाएगी दिल्ली की हवा। पूर्वानुमान के अनुसार 20 और 21 अक्टूबर को वायु प्रदूषण खराब स्थिति में रहेगा और 22 अक्टूबर को यह बेहद खराब स्तर पर पहुंच सकता है। इसके बाद अगले छह दिनों तक यह बेहद खराब स्थिति में ही रहेगा। 20 अक्टूबर को हवाएं 5 से 8 किलोमीटर प्रति घंटे रहेंगी। 22 अक्टूबर को उत्तर और उत्तर पूर्वी दिशाओं से हवाएं आएंगी। ग्रैप का दूसरा चरण आज से लागू, लगाई गई सख्त पाबंदियां। बढ़ते वायु प्रदूषण को देखते हुए सीएक्यूएम ने ग्रैप के दूसरे चरण को आज से लागू कर दिया है। ये पाबंदियां लगी रहेंगी। होटल, रेस्टोरेंट, भोजनालय आदि में तंदूर में लकड़ी और कोयले का इस्तेमाल नहीं करना होगा। इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर डीजल जनरेटर का इस्तेमाल पर रोक। ट्रैफिक जाम वाली सड़कों पर ट्रैफिक कर्मियों को लगाया जाए। निजी गाड़ियों के इस्तेमाल को कम करने के लिए पार्किंग फीस बढ़ेगी। आरडब्ल्यूए अपने सिक्योरिटी गार्ड को हीटर उपलब्ध करवाएंगी। निजी गाड़ियों का कम से कम इस्तेमाल करें और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में चले। अपनी गाड़ियों के एयर फिल्टर समय समय पर बदले। धूल आदि से जुड़े निर्माण कार्य न करें। डीजल जनरेटर सिर्फ इन जगहों पर चलेंगे। मेडिकल सर्विसेज, अस्पताल, नर्सिंग होम, हेल्थ केयर सुविधाएं शामिल हैं। इसके अलावा लाइफ सेविंग उपकरण, दवाएं बनाने में डीजल जनरेटर का इस्तेमाल किया जा सकता है। बिक्री और पटाखों को जलाने पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है। प्रतिबंध को लागू करवाने के लिए 408 टीमों का गठन भी किया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.